नमस्का दोस्तों मैं हुशे गोपार हमारे चनल के आप सभी का स्वागत है दोस्तों आधाम बानाने जा रहे हैं मैंगो लसी जो सामात सिंकिनिका जो पेसाल लसी होता है मैंगो लसी आधाम बानाने जा रहे हैं तो दोस्तों ये बैसिकली मेरा अपना ओड चोईस का तो आप लोग इसको मैंगो का इसा काथ दीजिए तो दोस्तों आप लोग ऐसे मैंगो का स्लाइस निकाल दीजिए मैंगो का अची पील कर लिए तो आप लोग ऐसा एक बनाना लिजिए तो आप लोग ऐसे बनाना को पुराए 이 तो इसमें में दो पोर्शन लशी बनेगा तो इसमें दो पोर्शन में आप हमें याट करते हैं दो बनागा तो दोस्तों यह देख रहे हैं दही दैसिंगली मैंने इसको बठाया हुआ है तो यह देख रहे हैं दही का उपर मालाई का इसा बना हुआ है और इस दही का कैसा ठी तो आपको 2-3 श्पून दही आठ कीजिए तो दोस्तो आप हम इसमें आठ कर रहे हैं यह सुगार तो मिठास के लिए आप लोग 2-3 श्पून शुगार आठ कीजिए अमूल मिल्क पौडर तो आप इसमें आठ करने जारो फूर स्पून अमूल मिल्क पौडर यह देख रहें दो बड़ी चामोज आमूल क मील्क पौडर यह चास मला यहर्पी मीनेस के लिए और आप हम एद करने जा रहे हैं यह है क्रास आइस इसको छोटा बारी सा कात लिए आप लोग आइस नहीं को किसी से तोड़ लिखिए अपने खाने के लिए बना रहा हूं तो मैं चाहूंगा आप लोग से वैसे इस भी पलो करें के अपना धर में बनाए तो बैसिकली लसी आ किहोंकि साब का hometown घर में तो नहीं होता है इसलिए मिकस्षी सब्सकप्राइब के लिकी साध्वां में इसको दाल्ति है अपर शाटता जार्स करत In919 बहुत ही आच्छा है मेरे को तो इसका फ्लेवर बहुत ही आच्छा आ रहा है जो मैंगोगा तो दोस्कों हमारा आज़े यह लश्ची का इसका मिक्सर अलडेडी रेडी हो चुका है आप हम इसमें एड करने जा रहे हैं यह है देश्ची कोकोनाट जो एक दोन फ्रेस है इसको आमने ग्रेड करके राखा है इसका आफ यह उपार डाल च 맡 Pack tror देश्च कोकोनाट हैं सो मंगोमें यह कोकोनाट का पेकर आप वर है तो थोड़ा अच्छा ही रहता है और अब हम है इसका उपर एड कर रहे है यह है किन है नास इसमें है ड्राइole прेvenम किसका तर Semok अ आपको वैसा इस ता ट्राइग्रेश और दोस्तों ट्विस्ट है अब हम इसका उपड़ डाल रहे हैं कि मैं आपने काने कुली बनाएता हैं तो दूस्तों यहां मैं रिसे अपने बनाएता है तो दूस्तों यहां हम शोड़े। मेरे से डिसे पूलों गार में जया हूँ जया हूँ नया हूँ